नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका Desi Upchar channel पर। दोस्तों आज हम आपके लिए ऐसी home remedy लाए हैं कि जिसका इस्तेमाल कर कर आप अपने चेहरे पर निखार ला सकते हैं, और वो भी बहुत ही सस्ते और किफ़ायती तरीके से। दोस्तों हमारे चेहरे पर हमेशा डेड स्किन इकट्ठा होती रहती है, जिसकी वजह से चेहरे पर कालापन या चेहरे पर निशान बन जाते हैं। अगर आपके चेहरे पर निशान बन जाते हैं या निशान हैं और चेहरे पर ऑयल जमा होता है, यानी त्वचा आपकी ऑयली है, तो हमारी इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। इसमें हम आपको इस उपचार के बाद ऐसी टिप देंगे कि जिसे करके आप अपने चेहरे की रंगत और ज़्यादा निखार पाएंगे। दोस्तों इस उपचार को बताने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरे अपकमिंग वीडियो, आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, मुफ्त है। दोस्तों हमारे चेहरे के जो रोम छिद्र होते हैं, अगर हम उनको क्लीन कर लें तो हम अपने चेहरे की रंगत बढ़ा सकते हैं। और साथ ही साथ चेहरे की डेड स्किन अगर चेहरे पर से डेली हटती रहे तो हमारे चेहरे की रंगत बरकरार रहेगी। तो चलिए दोस्तों अब जानते हैं उपचार के बारे में कि जिससे आप अपने चेहरे पर रंगत ला सकते हैं। दोस्तों ये जो उपाय है, इस उपाय को करने से पहले आपको अपना चेहरा गर्म पानी से धो लेना चाहिए, क्योंकि इससे हमारे चेहरे के जो छिद्र होते हैं वो खुल जाएंगे। काफ़ी ज़्यादा जो चेहरे की त्वचा है वो सांस ले पाएगी, क्योंकि उसके ऊपर से डेड स्किन हट जाएगी। तो दोस्तों इस उपचार के लिए आपको नारियल का तेल चाहिए। नारियल का तेल एक चम्मच, ग्लिसरीन एक चम्मच, नींबू का रस एक चम्मच और गुलाब का जल भी एक चम्मच चाहिए। ये चारों चीज़ें आप एक एक चम्मच लें और इनको मिला लें। मिलाने के बाद इन सबको आपको अपने चेहरे पर लगाना है। पर इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आपको अपना चेहरा पहले गर्म पानी से धोना है। गर्म पानी से मतलब है कि थोड़ा गुनगुना पानी लें और उससे अपना चेहरा अच्छे से साफ कर लें। उसके बाद ये सब चीज़ें अपने चेहरे पर आप लगाएं। दोस्तों इन सब चीज़ों को अपने चेहरे पर अप्लाई करने के बाद आपको 10 से 15 मिनट तक अपना चेहरा ऐसे ही रहने देना है, यानी धोना नहीं है। उसके बाद अपना चेहरा आप धो लें। और दोस्तों ये सादे पानी से अपना चेहरा धोएं, साबुन ना लगाएं। अपने चेहरे पर आपको साबुन ना लगानी है, क्योंकि उससे चेहरे पर रेशेस आते हैं और निशान बन जाते हैं।
हो सके तो साबुन कभी अपने चेहरे पर लगाए नहीं। अगर साबुन कोई प्राकृतिक आप यूज़ करते हैं जिसमें बेसन वगैरह होता है तो तो आप इस्तेमाल करें, अदरवाइज़ पशु चर्बी वाला साबुन आप बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये हमारे चेहरे की त्वचा के लिए अच्छा नहीं होता है। दोस्तों, इस उपचार से आपके रोम छिद्र जो पोर्स होते हैं चेहरे के वो क्लीन हो जाएंगे और डेड स्किन जो चेहरे पे हमेशा इकट्ठी होती रहती है जिसकी वजह से चेहरा काला पड़ जाता है वो हटती रहती हट जाएगी। और अगर पिंपल्स की आपको परेशानी है तो पिंपल्स भी आपके बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और अगर चेहरे पर आपके मस्से हैं तो वो भी पूरी तरीके से साफ हो जाएंगे, क्लीन हो जाएंगे, आपके चेहरे से बिल्कुल गायब सा हो जाएंगे वो। और अगर आपके चेहरा ऑयली है, यानी आपके फेस पे ऑयल ज़्यादा जमा होता है जो नाक के पास ज़्यादा आता है, तो वो भी आपका साफ़ होने लगेगा और आप देखेंगे कि आपके चेहरे पर ग्लो होने लगा है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं टिप की। दोस्तों, जो ये टिप है, इस टिप को आपको डेली इस्तेमाल करना है। अगर आप इस टिप को डेली इस्तेमाल करते हैं तो आपके चेहरे की रंगत और ज़्यादा निखर आएगी। इसके लिए दोस्तों आपको रोज़ एक चम्मच गुलाब जल से अपने चेहरे को साफ़ करना चाहिए। इससे हमारे चेहरे की जो डेड स्किन होती है वो फेस पे से क्लीन हो जाती है और कोई भी pimple वगैरह या चेहरे पर कोई भी ऑयल जमा होना, वो सब परेशानी अपने आप ठीक हो जाती है इससे। दोस्तों, आप जो गुलाब जल इस्तेमाल करें वो काफ़ी सारे लोग आपसे ये कहेंगे कि आप रुई से इसका इस्तेमाल करें, पर रुई से ना करके आप सीधे सीधे अपने हाथों से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने हाथों पर एक चम्मच गुलाब जल गेर लें और उससे बिल्कुल मसाज सा अपने चेहरे पे कर लें, तो इससे भी आपके चेहरे की डेड स्किन है वो साफ़ हो जाएगी, क्लीन हो जाएगी और आपके चेहरे पर रंगत आने लगेगी। तो दोस्तों, आप इस उपचार को करें, इससे गारंटेड आपके चेहरे पर रंगत आ जाएगी और आपका चेहरा दमकने लगेगा। दोस्तों, प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें और दोस्तों इसे फैलाएं इतना कि वो भी इसका फ़ायदा उठा पाएँ। दोस्तों, प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ कमेंट करें। और दोस्तों, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे हमारे अपकमिंग वीडियो, आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, मुफ्त है। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको हेल्थ से रिलेटेड वीडियोज़ मिलेंगी जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद रहेंगी आपके लिए। Thank you very much दोस्तों।